पिछली शताबदी के मुखाबले क्रिकट में 21 वी सदी को बल्लेबाजों की वर्चसव के लिए याद किया जाएगा क्योंकि वरतमान में क्रिकट के नीमों से लेकर पिच का मैजाज सब बल्लेबाजु को मदद करते हैं उसके अलावा इस वक्त के बल्लेबाज मांसिक और शारीरिक तोर पर गेदबाज के हर पैतरों के लिए बहतर ढंग से तयार भी होते हैं मगर इसके बावजूद आज भी ट्रिकट में अच्छे गेदबाजों का महत उतना ही है जितना घर बनाते वक्त मजबूत निव का होना क्योंकि बल्लेबाज आपको मैच जितवा सकते हैं मगर टोर्णामेंट जितने का सहरा गेदबाजों के ही सर रहता है बल्लेबाज वीरोधी टीम पर प्रभाव डालते हैं मगर असल नुकसान गेदबाज ही करता है इसलिए गेदबाज को टीम की रिड कहा जाए तो गलत नहीं होगा लेकिन आपने कभी सोचा है कि अगर कोई गेदबाज गेद डालना ही भूल जाए तो क्या होगा तो चलिए नारग टीबी की इस खाश पेशकस में आज हम ऐसे ही चार गेदबाजों से आपको मिलवाते हैं जो गेदबाजी करना ही भूल गए थे और सबसे खराब ओबर डालने वाले गेदबाजों की अंचाही लिष्ट में शामिल हो गए इस लिष्ट में सबसे पहला नाम आता है इंजमाम लग का इंजमाम का नाम सुनकर चोकिये नहीं इंजमाम को भले ही अंतराश्य क्रिकट में बल्ले बाजी के लिए याद किया जाता है लेकिन अपने करियर की शुरुआत में वो बाए हास से मीडियम पेस बॉलिंग करते थे फर्स क्लास क्रिकट के 38 और लिष्ट क्रिकट के 30 विकट इस बात का सबूत हैं कि इंजमाम ठीक ठाक गेदबाज थे लेकिन अंतराश्य क्रिकट में इंजमाम को जिस ओबर के लिए याद रखा जाता है उसे कोई भी गेदबाज जल से जल भोलना चाहेगा बात साल 1996 के सिंगापूर कप में भारत बनाम पाकिस्तान वंडे मुखाबले की है सिंगापूर की पिछ को देखते हुए पाकिस्तानी टीम तीन स्मिनर्स के साथ उतरी लेकिन तेज गेदबाज सिर्फ दो ही थे सचिन और सेद्धू से अपने स्मिनर्स को बचाने के लिए कप्तान आमेर सोहल ने एंजमाम को ओबर दिया मगर इंटर्नेर्शन क्रिकट में इससे पहले भी कई मौकों पर गेदबाजी कर चुके इंजमाम उस रोज सचिन और सिद्धू को देखकर इतने नर्बस हो गए कि उन्हों अपने एक ओबर में चार बड़ी वाइड और नो बॉल भेकी हद तो तब हो गई जब उन्होंने गेद को तेजी से फेकने के लिए जर्क यानि बॉल थो करना शुरू करती अमपारिक नो बॉल देने के बाद इंजमाम ने दो बारा ऐसा नहीं किया हालाके इंजमाम ने सिर्फ 10 रन दिये लेकिन देशाहिन गेदबाजी और नो बॉल ने उनका ये ओबर इतिहास के सबसे खराब ओबरों में शामिल करवा दिया इस लिस्ट में अगला नाम है डेरिल टफी दोस्तों वंडे मैच में जब कोई टीम पहले गेदबाजी करती है तो टीम का कप्तान पहले ओबर के लिए सबसे अनववी गेदबाज पर ही भरोसा जताता है ऐसा ही कुछ हुआ था साल 2005 और श्रिलिया बनाम नेजिलेंड मैच में पहले बैटिंग कर रहे अउस्रिलिया की ओर से एडम गिलगरिस्ट और साइमन कैटिज की सलामी जोडी उतरी इधर नेजिलेंड की ओर से 75 वंडे मैच खेल चुके अनववी डेरिल टफी पहला ओबर लेकर तयार थे एक्स्रा फर्ट लगाने के चलते टफी ने पहली गेद ही 9 वाल फेकी और उस पर गिलगरिस्ट ने करारा चाओ का जड़ दिया फिर तो जैसे एडम गिलगरिस्ट को इस्ट्राइक पर देखकर टफी का दिमाग जम गया हो पहली गेद पर टफी लाइन लेंस से ऐसा भटके कि 14 गेद लंबा ओबर फेक डाला हालात ये थे कि एक समय अक्स्रेलिया के स्कोर कार्ड 15 रन दिखा रहा था और अभी तक सिर्फ एकी सही गेद फेकी गई थी हालाकि दो बॉल में 16 रन खर्ज करने के बाद टफी ने अगली चार गेदों में बिना कोई रन दिये शांदार वापसी की मगर तब तक 14 गेद लंबा ये ओबर जिसमें 4 वाइड और 4 नोबाल शामिल थी इतिहास के सबसे खराब ओबरों की लिष्ट में शामिल हो चुका था इस लिष्ट में दूसरे नमबर पर हैं कर्टली अम्रोज दोस्तो क्रिकट इतिहास में जब भी तेज और घातक गेद बाजों की लिष्ट बनेगी तो उस लिष्ट में महंतम कैरवियाई गेद बाज कर्टली अम्रोज का जिकर जरूर आएगा कर्टली अम्रोज के करियर में ऑस्ट्रेलिया की पिचो का महत्व किसी से छुपा नहीं है क्योंकि 6 फुट 7 इंचलंबे कर्टली अम्रोज ने ऑस्ट्रेलियाई पिचो की तेजी और उच्छाल से मदद ले कर कई महान गेद बाजी एसपल डाले हैं लेकिन उसी और अस्ट्रेलिया के पर्स का वाका ग्राउंड कर्टली एम्परोज की खराब गेदबाजी का गवावी बना था। दरसल साल 1997 में और अस्ट्रेलिया के विरुद्ध पर्स टेस्ट के दौरान कर्टली एम्परोज नियंत्रण में नजर नहीं आ रहे थे। बॉलिंग करते वक्त कर्टली एम्परोज का पाउं क्रीज के बाहर पढ़ रहा था। और एक ओबर के दौरान ऐसा एक बार नहीं नौ बार हुआ। एम्परोज ने उस 15 गेद लंबे ओबर में 9 बार 9 वाल फे की। उसके अगले ओबर में भी जब एम्परोज ने 6-9 वाल फे की तो उन्हें स्पल से हटा दिया गया। लेकिन तब तक एम्परोज गेदों के हिसाब से टेस्ट इतिहास का सबसे लंबा ओबर डाल चुके थे दोस्तो इस लिस्ट में टॉप पर हैं मुहमद समी। 21 सदी की शरुवात में डेवी करने वाले पाकिस्तान के मुहमद समी को इतिहास का सबसे अस्थिर गेदबाज कहा जाए तो गलत नहीं होगा। करीर की शरुवात में समी की गेदों के रफतार देखते हुए उन्हें ब विदा है कि समी ही अंतराश्य क्रिकटी तिहास का सबसे खराब और लंबा ओबर फेकने वाले गेदबाज भी हैं। बात 2004 एशिया कप की है। बांगलादेश के विरुद मैच में समी दूसरे छोड़ से नई गेद के साथ शरुवात कर रहे थे। तेज गेद फेकने के चक पात वाइड और 4-9 वाल समेथ 22 रन दिये। इस ओबर के कई सालों बाद समी ने कहा था नए उस रोज नए बॉलिंग अक्षन ट्राई कर रहा था। दोस्तो बजा जो भी हो मगर मुहमद समी तिहास में सबसे खराब ओबर डालने वाले गेदबाज बन जुके हैं। अब की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार।